नमस्कार, मैं Vandana Joshi आज आपको लोक चित्रावण की सातवीं कहानी सुना रही हूँ, बगड़ावत और पातू कलाली। प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। बगड़ावत भाई रेण के राजा की यहाँ मेजबानी आतिथ्य सहजता से स्वीकार कर रहे थे। तब रेण के राजा की उदारता से प्रभावित होकर विचार करने लगे, यदि हमें भी आतिथ्य का अवसर मिले तो मज़ा आ जाए, हमारा भाईचारा बढ़ जाएगा। सवाई भोज कहते हैं, निया अपने तो यहाँ पर घर भी नहीं है और हमें इनकी मेज़बानी किस भांति कर पाएंगे, हम नहीं कर पाएंगे। अरे भाई, हमारे पास कुदरत की इतनी माया है, दाम डालने पर हर चीज़ जहाँ चाहे वहाँ पैदा हो जाती है, हम कहीं भी मेज़बानी कर सकते हैं। अच्छी बात है निया जी, जाओ अच्छी शराब कहाँ मिलती है पता करो और अच्छी खासी मात्रा में शराब ले आओ, आज हम राजा जी की मेज़बानी करेंगे। सुना है यहाँ पातू कलाली साक्षात शक्ति का अवतार है, उसके यहाँ अत्यधिक मात्रा में शराब उपलब्ध रहती है। आदेश होते ही निया जी घोड़े पर सवार होकर पातू कलाली के घर पहुँच गए। हाथ में वही घोड़ा का ताजना चाबुक और पहुँच गए दीवार लांघ कर घर के अंदर। पातू कलाली के हवेली के चौक में मतवाले से बैठे, जहाँ शराब पीने के लिए सवा लाख रुपए के कांच बिछा रखे थे और शान शौकत अद्भुत दिखाई गई थी। वहाँ निया जी ने कलाली के ठाट बाट देखे और विचार आया, बड़ी आसामी है। जोर से आवाज़ लगाई, किसी ने जवाब नहीं दिया। रात अंधेरी थी, आधी हो चुकी थी। आपने घोड़े को वहाँ घुमा दिया, चारों ओर फूंदी खिलाई, उचका दिया। परिणामतः कांच की थाली टुकड़े टुकड़े हो गई। टूटने की आवाज़ होते ही अंदर से दो बांदियाँ निकली। फिर पातू से जाकर बोली, बाई जी बाई जी, एक ऐसा मतवाला आया है जैसा पहले कभी नहीं आया और आगे भी कभी नहीं आएगा। पातू ने पूछा, वो आधा है या पूरा? दोनों बंदियाँ आधा व पूरा का मतलब समझ न सकी। हालांकि बारह बारह बरस से वहाँ काम कर रही थी, पर यह शब्द उसने कभी ना सुने थे। तो पातू कलाली ने उन्हें समझाया, आधा उसको कहते हैं जो एक पैसे की पीने आता है तो दो पैसे की पी जाता है। पूरा उसको कहते हैं जो पाँच पैसे की जगह छः पैसे की पी जाता है और गिरता पड़ता घर पहुंचता है। फिर वहाँ उसको भाई बहन भांजी कोई दिखाई नहीं देती है, कौन रिश्ते में क्या है। बाई सा यह तो नहीं पता, पर वह सोने में पूरा लदा हुआ है। पातू बोली, देखो छोरियां, अपने सवा लाख का नुकसान वह कर गया है। इस नुकसान की भरपाई यदि वह पैसे भर कर करे तो दो वह करेगा नहीं, दो चार लाख की शराब पिए तो संभव है, ऐसा वह करेगा नहीं। इसलिए ऐसा करो, ये दोनों बांस लो और उसे भगा दो। निया जी भाग निकला। सवाई भोज उसके देख कर समझ गया कि यह जरूर कुछ ऐब करके आया है। पूछ लिया, भाई क्या कुबद करके आए हो? निया जी बोले, पातू कलाली को तो पैसों से प्रीत है, वह किसी को कुछ नहीं समझती है। फिर क्या था, सवाई भोज ने अपनी बुली घोड़ी का श्रृंगार कर उस पर सवार हो गए और साथ ही तेईस भाई भी अपने घोड़ों पर सवार होकर आ गए। आधी रात्रि में सोई हुई कलाली को जगाया और बोले, उठ कलाली, भर घड़ो, चतरसाल में दियो झोल। आज पीबान आया कंवर बाग का, थारे लाखारा लेखा होय। अर्थात कलाली को वो उठाते हैं और शराब का गड़ा भरने के लिए बोलते हैं। बोलते हैं कि तुम अपने चतरसाल में दीपक लगाओ, हम बाग जी के जो कुंवर हैं वो आज तुम्हारे यहाँ आए हैं और हम तुम्हारे यहाँ लाखों की आमदनी कराएँगे। पातू कलाली बोली, तुम्हारे जैसे मेरे यहाँ बहुत आते हैं, तुम कितनी सी पियोगे? मेरे तो दिन उठते ही सवा लाख रुपए आमदनी हो जाती है। बगड़ावत बातें करते हैं कि यह शराब के दर्शन नहीं करा रही है और भाव ठहरा रही है, कैसी औरत है। भोज बोलते हैं, सोना ने चिरमिया हूँ तोल ले, कलाली रूपा ने लीजे ताय, गुण भोजारा परख ले, मूंगो सूंगो तो आँखें बताए। अर्थात तेरी शराब को तू बता तो सही, दर्शा तो सही, कहाँ है, कैसी है। कलाली ने बुली गोरी गिरवी रखने के लिए कही तो सवाई भोज कहते हैं, इसे मैं नहीं रख सकता, मैं बुली घोड़ी को गिरवी नहीं रख सकता, सवा करोड़ की सांकली देने की बात मैं कर सकता हूँ और तुम इसे रख लो। सोने की चेन को इधर उधर घुमाकर कलाली देखती है, सुनार और जोहरी को दिखाने पहुँच जाती है। वहाँ पता चलता है कि यह चेन तो बेस कीमती है, इसकी एक एक कड़ी की शराब भी बगड़ावतों को पिलाएगी तो उसकी पीढ़ियाँ बीत जाएगी, पर इस चेन की कीमत की शराब वो नहीं पिला पाएगी। तू तो इसे वापस लौटा दे। पातू सोचती है कि क्या कहकर वापस लौटाऊं। वह तो स्त्रियों जैसी अक्ल काम में लेती है, भड़बेटे खाती है। यह तो पीतल की है और इस पर सोने का झोल चढ़ा है, मैं इससे शराब नहीं पिला सकती। सवाई भोज बोले, तू इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रही है, तेरे पास शराब कितनी है, जरा बता तो सही। पातू कलाली बोली, इंद्र राजा बरसने लगता है तो भी चार दिन बाद उसके यहाँ पानी की कमी आ जाती है, पर मेरे पास कभी शराब की कमी नहीं आती। मुझे इंद्र की लोड़ी दूसरी पत्नी कहते हैं। मेरे यहाँ अंजन गंजन सावण भादो चार ताल हैं। इन चारों तालों में दारू लहरें लेती रहती है, इनके अंदर मगरमच्छ तैरते हैं। सवाई भोज बोले कि इतना बखान कर रही है, भाव तो बता। तब पातू कलाली बोलती है, एक सीप भरती हूँ तो उसका सोने का टका लेती हूँ और प्याला भरकर जो पीता है उससे पचास मोहरे लेती हूँ। जब हथेली की खुशबू नाक में जाती है तो वह धक्के खाता हुआ घर के रास्ते भी नहीं दिखता। इस भाव में मेरी शराब बिकती है। भोज कहते हैं कि कलाली, तेने भाव तो बहुत भारी बताए हैं और यदि तेरी सारी शराब पी कर ख़त्म कर दें तो क्या करेगी? कलाली कहती है कि यदि सारी शराब पी जाओ सौ मोहरे मैं इनाम में दूंगी और शराब के दाम भी नहीं लूँगी। बात तय हो गई। सवाई भोज ने महादेव का ध्यान लगाया और तत्काल।
महादेव ने सोखिया पीर को भेज दिया, जाओ सोखिया पीर भगत, सवाई भोज के बोले बोल को सार्थक करो और कलाली की बात को कमज़ोर करो। सोखिया पीर सवाई भोज की हथेलियों में आकर बैठ गया। सवाई भोज शराब पीता जाए और बोले कि तुम जीती और मैं हारा। जैसे ही उसकी हथेली में शराब डालते और सोखिया पीर उसे पी जाता। एक बार सोखिया पीर ने ऐसा किया कि तालाब, बीड़ा, धोरा, बोतलें सब जगह की शराब सोख ली। उसका नाम ही सोख लेने के कारण सोखिया पीर पड़ा था। कुछ ही देर में कलाली ने देखा अंजन रीता गंजन खाली, सावन भादो ताल सूख गए, बोतलें सारी खाली हो गई। कलाली पूरे शहर में दौड़ी दौड़ी भगती रही, परंतु भोज के पीने के लिए वह शराब एकत्र नहीं कर पाई। शहर के लिए सभी कलाल बोले, देख रही कलाली, अब तो हम तो पानी बेच बेच कर हमारे बच्चों को पालते हैं, तेरे सावन भादो जैसे तालाब सूख गए तो दो चार मण शराब से क्या होगा। तब कलाली ने शर्मिंदगी महसूस की और बोला, अब तो शराब की एक बूंद भी नहीं है। भाई मियाँ, एक ही भाई का हाथ का अंजुल नहीं भरा तो तुम तेईस का कैसे भरूंगी मैं, और यह कैसे मना कर रही है, इसकी चुटिया पकड़कर छोटे घोड़े से बांध दो, गांव-गांव ये घूमती लौटती फिरेगी। मियाँ जी बोले, दादा भाई करते तो तब हम बहुत कुछ कर देते, पर यह बोली मैं जीत गई, बीरा मैं जीत गई। अपने को भाई बीरा कह दिया, अपनी होड़ तो रहने दो, यदि संभव हो तो बहन को कांचली पहनाओ अर्थात साड़ी ओढ़ाओ। भोज भी कहने लगे, भाई इसके बीरा बन गए तो इसको कुछ ओढ़ा पहना कर ही जाएंगे। इसने हम चौबीसों भाइयों को बीरा कह दिया, बतलाया है, तो कांचली के साथ सत्रह माया के ऊँट भी दे दो इसको। तत्काल ही सवा लाख मोहरें दी, ढाई लाख मोहरें कांचली में डाल दी। हमेशा के लिए एक महत्वपूर्ण सीख भी दे दी कि आइंदा किसी भी मतवाले से होड़ा होड़ मत करना, किसी से भी कोई बात तय मत करना बिना सोचे समझे, और कॉल मत करना कि ऐसा करने पे मैं ऐसा कर दूंगी। इतने दानवीर थे बगड़ावत की शर्त हारने पर भी एक बात केवल उनको बीरा कह देने से, उनकी बहन बन जाने से बगड़ावतों ने उसे छोड़ दिया और इनाम देकर जिस तरह से बहन के साथ व्यवहार किया जाता है वैसा व्यवहार करके आए। धन्यवाद। यह थी मेरी बगड़ावत और पातू कलाली की संबंधों के बारे में सातवीं कहानी। अब हम आठवीं कहानी सुनेंगे कि भगवान किस तरह से बगड़ावतों को छलने आते हैं और माता साड़ू किस तरह से उनसे आशीर्वाद लेती है। धन्यवाद।